प्रियोटिक टेबल की हिस्ट्री के बारे में के प्रियोटिक टेबल किस तरह पौम होगा चांद एक चीज़ा हम डिसक्स कर चुके थे वह यह थी कि सबसे पिलें डूबरीनियर साइंटिस्ट आया जिसने ट्राइड्स दिये इस साइंजदा ने यह कहा कि अगर तीन तीन एलिमेंट्स के ग्रुप्स बनाए जाए तो जो मिडल एलिमेंट का अटॉमिक मैस होगा वो बाकी दो एलिमेंट के अटॉमिक मैस की एवरेज होता है इसके बाद नूलेंड आक्टेव जाया इसने सिंपल यह बात की कि अगर एलिमेंट को अटॉमिक मैस की बनाद पर तर्टीब दे दिया जाए तो हर आठवे एलिमेंट के बार प्रॉपर्टीज रिपीट होती है अब थर्ड नंबर पे मैली प्रॉडिक पेपर आया इसने 36 एलिमेंट को तर्टीब दिया और इसने वर्ट युज के प्रॉडिक मैनर एक खास वकपे के बार प्रॉपेट रिपीट होने शुरू हो जाती है अगर एलिमेंट को तर्टीब दिया जाए इनके Atomic Massage की बन्याद पर अब इसके प्रोडब में चांदे खामिये रहे थी Scientist ने चांदे कोश्चन रेस की है जिसका यह आंसर ने कर पाया पहले नमबर पर जो प्रोब्लम वाई वो आईसोटोबस के बारे में थी बात यह आगी कि अगर आपने का है Atomic Massage की बन्याद पर तर्तीव देना है अलिमेंट को तो आपने मुझे सिंपल सा आंसर देना है कि Carbon 12, Carbon 13 और Carbon 14 है यह Carbon के तीन आईसोटोबस हैं आपने सिर्फ पुसिव अपने प्रियोडिक टेबल में Carbon 12 को रखा यानि ऐसा Carbon जिसका Atomic Mass 12 है बाकी 13 और 14 वाला क्यों नहीं रखा पहली प्रोब्लम यह आप सेकंड प्रोब्लम यह थी कि चल्द एक ऐलिमेंट्स मिस अरेंजड हो गए थे मसलाँ एक हमारे पास दो ऐलिमेंट्स है आर्गोन और पुटाशिम इन दो एलिमेंट्स में इसने मिस अरेंजड कर दिया था मिस अरेंजड के मतलब इसकी तर्तीब सही नहीं दी अब जो Modern Priority Table जो अब हम यूज़ कर रहे हैं इसमें आर्गोन पहले आता है पुटाशिम बाद में आता है कोई एक-थो सार स्टडी की स्टडी करने के बाद जितने भी एलिमेंट्स से उन सब एलिमेंट्स का अटोमिक नंबर दिसकवर करते है एक मुज़रत्स पहली का आतामिक ननुबर के यह बात जहेन और रखे घा का Atomic Mass को पहली दफ़ा डिस्कवर करने वारा साइंटिस्ट कैनिजा रहा था Atomic Number को पहली दफ़ा completely determine करने वारा साइंटिस्ट एच मोज रहा था दोनों को नाम याद रखे हैं यह Atomic Mass का है यह Atomic Number का है अब जब Atomic Number डिस्कवर हो गया तो जितने भी animation साब को Atomic Number की बन्याद पर तर्दिब दिया तो जितने भी problem सी वह सारी की सारी solve रहा था और उस्सी चीज़ के बारे में हमने Modern Periodic Law या फिर Simple Periodic Law भी कहते हैं इसको क्या कहते है प्रियोडिक ला प्रियोडिक ला और Modern Periodic ला को उर्दू में कहते हैं जदीर प्रियोडिक ला जदीर प्रियोडिक ला अगर इस टॉपिक में बोर्ट के लिहाद से निखा जाए एक शोट कोशन बहुत ज़्यदा इंपोर्टन है और एक MCQ बहुत ज़्यदा इंपोर्टन है बाकि ज़्यदो का हमने एक्स्प्रेंट कर दिया है अच्छा जो MC की इंपोर्टन है वो है Atomic Number को डिस्कवर करने वाला पहला साइटिस्ट कौन था जिसने पहले दफ़ा जितने भी ऐलिमेंस से एक Atomic Number को Determine किया वो था H Mosley नाम याद रखना है In 1913 संद विशक याद ना रखे 1913 At Mosley At Mosley ने क्या काम किया था? Discover, रियाक किया Discovered Atomic Masses Atomic Masses Of Sorry Atomic Number Of All Elements Atomic Masses को discover करने वाल साइंटिस्ट कैनी ज़र होता है Elements जितने भी Non Elements है उस वह उन साब का Atomic Number को discover करने वाल साइंटिस्ट एच Mosley था यह नाम याद रखे लिए अब Modern Priority Clark की definition पूछ रहते है What is Modern Priority Clark? यह सिंपल सी Definition है यह कुछन आ जाता है What is Modern Periodic Clark? यह पिर सिंपल एक पूछ सकते है What is Periodic Clark क्या चीज़ है सिंपल सी तकरीपर आदे सभी की definition आदे लाइन की definition है विल्कुल सिंपल सी है लेकिक कोशिच कीज़ेगा इस definition को समझ ले अब इसकी definition का है Properties of Elements Elements की जो खुसूसियात होती है Properties of Elements Are Periodic Function यह Periodic Periodic Function होती है किस चीज़ का Periodic Function of Their Atomic Massive Sorry, Their Atomic Their Atomic Number यह Element के Atomic Number का Periodic Function होती है और यह याद रखें कि जो लाव होता है उसको तबदील नहीं किया जा सकता है बहुत मुश्कुल होता है चांस ऐसे कहलें कि 0.01% चांस होते हैं किसी लाव को आप चीज़ कर सकें सभी अब यह Periodic लाव है अब यह लाव बन चुका है कि जितने भी Elements Periodic Table में हैं उन सब Elements को आपने अरेंज किया हुआ है Atomic Number की बन्याद पे अच्छा Atomic Number की बन्याद पे तर्थीद देने का फाइदा यह हुआ पहले Number पे कि जितने भी Elements हैं आपके पास 118 Elements है हर एक Elements का Atomic Number एक मुनफर्द है मुनफर्द का क्या मतलब है कि जो एक Element का Atomic Number है वो किसी दूसरे Element का नहीं हो सकता मसला Hydrogen का One Atomic Number है अब One वाला Atomic Number किसी और Element का नहीं हो सकता किसी भी और Element का नहीं हो सकता यह बात आपने जहन में रख लेने हैं सेकंड इसकी Importance यह थी कि Atomic Number क्यों यूज किया गया Atomic Mass की उन्याद के इलावा बात यहां पे आ जाती थी कि Atomic Number regularly continuously increase होता है continuously increase होने का मतलब यह कि अगर One Hydrogen का है तो हमारे पास हिलियम का Three Lithium का यह इस तरह One Two Three Four Five Six Seven Eight Nine इस तरह continuously increase हो रहा था लेकिन Atomic Mass continuously increase नहीं होता था इसमें Gap आ जाते है इसलिए हमने Atomic Number को चूज किया अज जब Elements को तरतीब दिया गया तरतीब देने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह का Priority Table बन गया इस तरह अब इस तरह का Priority Table में चालने एक वात है आपने थोड़ी थोड़ी वास माइंड मा रखने नहीं है बात की चीज़ें इंशारा तरह हम आगे डिसकस कर लेंगे का फिर एक्स्राइशन में एंगे इस तरह के एक Priority Table आपकी बना हुआ है फोड़ी जाएंगे ना दो तीन फिर ठर्ण करेंगे तो आपको यह मिल जाएगा इस तरह का यह हमारे पास Priority Table दो लाएने यहां पे होँगी इसका बाद यहां पे होँगी यह हमारे पास Priority Table है अब इसमें आपने चंद लेक बाते याद रखने हैं वो यह ती सबसे पहरे इस Priority Table में 118 elements है इसमें 118 elements को तरतीव दिया गया है यह आपकी आपको लाजमी help करेगा इस Priority Table में total 118 elements है इसमें को atomic number की बन्याद पर दिया गया है अब इसमें देखेंगे दो तरह कितारे एक कितारे इस तरह की है एक इस तरह की है अब जो उपर से निश्टी की तरफ आती है इसको हम कहते है कॉलम से यह जो vertical rows है इसको column कहते है जो इस तरह जारी होती है इसको हम groups कहते है इसको हमने नाम दे रखा है groups का अब अगर बात की जाए यहां से रेखी यहां तक की वान टू अगर यहां चाप गंती करना शुरू करते हैं यहां तक total 18 groups अठारा columns है यहां फिर इसको हम groups भी कह सकते हैं अठारा groups है total कितने groups है इस periodic table में 18 अब इसको period कहते है इसको हम period कह रहे होते हैं जो horizontal rows होती हैं इसको periods कहते हैं अगर periods की बात की जाए periodic table में overall हमारे पास 7 periods है जिसके मुख़िव नेम्स रखते हुआ है सही है अब यह बात होगी कि 7 periods है 18 groups है periodic table में अब इसके बात दो line है आपको बिलकुल नीचे नजरा आती है बिलकुल नीचे अब इननस से जो पहरी line होती है इसको हम कहते है length night length night या पी length night series भी कहते है अब जो दूसरी line होती है इसको हम कहते है hectalight hectalight series यह आपको काफी ज्यादा help देंगी chemistry में बहुत ज्यादा help देने वाज़े यह छोटी छोटी चीज़े है 100 high elements है priority table में इस तरह की rows होंगी इसको हम periods कहते हैं इस तरह होंगी इसको हम groups कहते है periods में priority table में total number of periods 7 है total number of groups 18 है निचे दो series पाई जाते है जिसको हम एक series को length net series कहते हैं एक को हम act net series कहते हैं अब यही बात है main main है और कोई इसमें important बात नहीं है simple वाद आपने इसकी यह वाज़ चीज़ याद लख लिए बहुत ज़दा important है बहुत ज़दा short question में तो बहुत दफ़ा push ही जा चुकी है इंशालतर हम next start करेंगे atomic number क्यों prefer किया इसको explanation बजीर करेंगे atomic number के क्यों prefer किया atomic mass की बिया से अब तक के लिए Allah Hafiz और इसके screenshot ले ले यह